Welcome to Inspire Notebook. इस वीडियो में हम कंप्यूटर के 120 क्वेश्चंस की एक मेगा रैपिड फायर एनालिसिस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो लेंथी ज़रूर रहेगा, इन्फॉर्मेटिव होगा, ये मैं अश्योर्ड हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, तो थोड़ा सा फटाफट हम इनकी एनालिसिस करेंगे, तो वीडियो में बने रहें। 39 नंबर से हम स्टार्ट करेंगे and the series will go up to 108 and this is your question at number 39। Computer derives its name from which word? It is computere. Actually ये लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है कैलकुलेट करना, कंप्यूट करना, करेक्ट। बहुत सारे रेफरेंसेस में कंप्यूटर की फुल फॉर्म भी दी होती है। मुझे नहीं लगता है कि एक जो वर्ड है उसकी जो कंप्लीट वर्ड है उसकी फुल फॉर्म हो सकती है। एनी हाउ, डिस्कशन और डिबेट के लिए फ्यूचर में सेशन कंडक्ट करेंगे। 40 नंबर पे देखते हैं, ओरेकल वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन, बहुत पॉपुलर RDBMS है ओरेकल। ये ओरेकल फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर जब लॉन्च हुए थे उस दौरान ये language launch, not language, it is basically a popular relational database management system, correct. SQL एक बहुत पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, डेटाबेस की क्वेरी लैंग्वेज है, जो इस RDBMS का एक अहम इन्वेंशन थी। तो ये फोर्थ जनरेशन के अराउंड अराउंड इंट्रोड्यूस हुआ था ये RDBMS। Next question is 41 पे एक्चुअली मेन फ्रेम कंप्यूटर के बारे में पूछा है इन्होंने कि प्रोसेसिंग की टेक्निक कौन सी यूज़ होती है। इसमें बच्चों बैच प्रोसेसिंग यूज़ होती है जो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स है। प्रोसेसिंग कैपेबिलिटी तो बहुत ज़्यादा होती है इनकी, बट दो तरह के यूनिट्स होते हैं प्रोसेसर कोऑर्डिनेशन के लिए, प्राइमरी और सेकेंडरी। वो बैच क्लॉग में काम करते हैं। सो 41 का D is the correct answer. 42, the organisation and interconnection of various components of computer system, इसे कंप्यूटर आर्किटेक्चर कहते हैं। And C in CPU denotes, CPU में सी का मतलब हुआ central, P means processing, U means unit. Next question is ALU performs which operation. चार ऑपरेशंस दिए हैं, इसमें लॉजिकल करेक्ट है। एक्चुअली uh, होता क्या है, जो ये ALU है it comprises of two units, one is arithmetic unit, A से means arithmetic, L means logical. यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अरिथमेटिक वाला पार्ट नहीं दिया है, लॉजिकल दिया है, तो लॉजिकल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 5 पे चलते हैं।
Which of the following manages computer resources? It is control unit. ये मास्टर यूनिट है जो कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है सारे के सारे रिसोर्सेज को कंप्यूटर के। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Group of instructions that directs a computer, वो है प्रोग्राम। प्रोग्राम इसका option D is the correct one. Okay, and, uh, next question says 32 bit microprocessor has word length. कभी भी वर्ड लेंथ इक्वल करनी है, चाहे 64 बिट का प्रोसेसर हो, 32 बिट का प्रोसेसर हो, बट अपने बिट्स को बाइट में कन्वर्ट करना है। जैसे 4 बाइट का मतलब होता है 32 bits, 1 byte means 8 bits, so 8 into 4 means 32 bits. तो this is the correct option B. Next question is, when a key is pressed, a keyboard interacts with keyboard controller और keyboard buffer. Both B and C is the correct option. Simple भाषा में कहूँ मैं, जब हम कोई कीबोर्ड में कोई भी की प्रेस करते हैं, फॉर इंस्टेंस हमने ए की प्रेस किया, सो व्हाट हैपेंस, एक इंटरप्ट ओएस को जाती है। इंटरप्ट क्या है, एक, एक तरह की रिक्वेस्ट है कि something has happened to the keyboard. अब कीबोर्ड में क्या हुआ है, ये जो सिस्टम कीबोर्ड कंट्रोलर है ये, अ, वापस सिग्नल जाता है कीबोर्ड की ओर, है ना। अब कीबोर्ड की एक मेमोरी होती है, उसे कीबोर्ड बफर कहते हैं। ये उस बफर में ढूंढता है कि किस की का स्कैन कोड है, और वो स्कैन कोड फॉरवर्ड होता है ऑपरेटिंग सिस्टम में और उसके अकॉर्डिंगली फंक्शन परफॉर्म होता है। मतलब कीबोर्ड कंट्रोलर और बफर इसमें दोनों होंगे, तो डी ऑप्शन है करेक्ट। नेक्स्ट है mouse generally has 2 button. इसमें तो कोई भी गुंजाइश ही नहीं है शंका की, लेफ्ट में और राइट में। एक्चुअली बीच में वो रोल करने के लिए, वो तो ड्रै सॉरी उसे, अ, ट्रेवर्स करने के लिए बटन होता है वो बीच में, that is not basically button, that is a rolling wheel basically. So 49 का A is the correct answer. 50 में लिखा है इन्होंने what type of device is a computer monitor. In, in option में computer monitor is an output device. Modern monitors जो हैं they support both I O operation, means हम जैसे फ़ोन आप देख रहे हो, इसका मॉनिटर तो इनपुट भी एक्सेप्ट कर रहा है, टच और टैप भी एक्सेप्ट कर रहा है, तो ऐसे मॉनिटर्स को हम आई ओ मॉनिटर्स कहते हैं जो दोनों इनपुट और आउटपुट एक्सेप्ट करते हैं। Next question, which is not an impact printer. ये है लेज़र प्रिंटर। बस बेस्ट टेक्निक है, दो ही तरह के प्रिंटर्स हैं, एक लेज़र एक इंकजेट, जो comes under non impact category. इनके अलावा कोई भी प्रिंटर्स होंगे वो सारे के सारे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हों, चाहे डेजी व्हील प्रिंटर हों, ये सभी के सभी इम्पैक्ट की कैटेगरी में आते हैं। ट्रेडिशनल प्रिंटर्स होते हैं जिसमें हैमर और कार्बन पेपर का रोल रहता है। तो लेज़र और इंकजेट ये नॉन इम्पैक्ट होते हैं, नॉट एन इम्पैक्ट, लेज़र ही इसका करेक्ट आंसर रहेगा। प्राइमरी मेमोरी स्टोर्स, देखो रैम का काम क्या है, स्टोर करना। आप इनपुट करो, डाटा करो, आप प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करना हो, टेम्परेरी रिजल्ट्स होल्ड करने हो, इंटरमीडिएट रिजल्ट्स, वो सारे के सारे प्राइमरी मेमोरी में होते हैं। मतलब सिंपल सिनेरियो है, हम इनपुट देते हैं, it goes to RAM, RAM इसको डिलीवर करता है प्रोसेसर के पास, प्रोसेसर डेटा को प्रोसेस करके वापस रैम में भेजता है, फाइनली रैम उसको डायरेक्ट करता है आउटपुट के लिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैपन्स इन प्राइमरी मेमोरी। तो all of these is the correct answer. ROM stands for, it is read only memory. A floppy disk contains, floppy disk में ट्रैक्स और सेक्टर्स दोनों होते हैं। एंड 55 नंबर पे क्या है, this is binary addition, 1 0 और 1 1 को ऐड करना है, सो इट रिटर्न्स आउट 101। इस तरह से होती है बाइनरी एडिशन 1011, ठीक है। 10 मीन्स 1, 11 मीन्स 10, तो 1 इधर को कैरी होगा, 0 आ जाएगा, सो 101। फ्यूचर में कभी मैं एडिशन पे वीडियो बताऊंगा आपको। Which is not a computer language, it is high level भी है। अच्छा, मीडिएटर किसी भी तरह की लैंग्वेज कंप्यूटर की नहीं है। Which of following is not an, not a function of operating system. Virus protection directly OS की कोर फंक्शनिंग से रिलेटेड नहीं है। हाउएवर एक एक्स्ट्रा यूटिलिटी हो सकती है, जैसे विंडोज़ 10 में आप देखोगे विंडोज़ डिफेंडर एक एक्स्ट्रा यूटिलिटी है, बट ओएस की कोर फंक्शनिंग से रिलेटेड नहीं है वो। जैसे application management, disk management, memory management, file and folder management, ये ओएस से डायरेक्टली एसोसिएटेड होते हैं, इम्प्लिसिटली एसोसिएटेड होते हैं। बट वायरस प्रोटेक्ट करना एक डायरेक्ट काम नहीं होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का। However you can install extra utilities. तो इन ऑप्शंस में से वायरस प्रोटेक्शन पे हम टिक करेंगे कि ये डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है। लिनक्स एक open source multi user multitasking operating system है। एंड्रॉयड लिनक्स बेस्ड है। Android is a kind of Linux distribution. Next question discuss करते हैं 59 पे कुछ डॉ-, कुछ डॉस की कमांड्स दी हुई हैं। इंटरनल, इनमें से कौन सी इंटरनल कमांड नहीं है? डॉस में दो तरह की कमांड्स होती हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल डॉस की इंटरनल फाइल में रिजाइड करती हैं, जो एक्सटर्नल कमांड होती हैं उनके लिए डिस्कैट इंसर्ट करनी पड़ती हैं, तभी वो एग्जीक्यूट होती हैं। जैसे कि Copy sorry external backup command है, है ना। एक्स्ट्रा डिस्केट अगर हम प्लग इन करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम को, अगर हमारा डॉस होगा तो ही बैकअप काम फंक्शन करेगी। बाकी कॉपी, क्लियर स्क्रीन और प्रॉम्प्ट ये इंटरनल कमांड है। बहुत पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम होता था DOS, single user command line. आज की डेट में डॉस तो गायब है, तो G U I based operating system पे बेस चला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। 60 नंबर पे है rectangular area for displaying information and running program. याद रखना ये डेस्कटॉप है। अगर यहाँ पे सिंपल मैसेजेस होता रेक्टेंगुलर एरिया में कोई information in the form of message user के लिए, then answer would be dialog box. यहाँ पे सॉरी डेस्कटॉप नहीं है, दिस इज विंडो, है ना। तो रेक्टेंगुलर एरिया था जिसमें सारे प्रोग्राम्स और इंफॉर्मेशन होते हैं। विंडो सिंपल एक स्क्रीन है कंप्यूटर की, मेन एरिया है जहाँ पे सारी चीज़ें परफॉर्म होती हैं। 61 पे विंडोज़ से रिलेटेड है ये, ये ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड है। Files are organised by storing them in folder. तो फाइल तो फोल्डर में ही ऑर्गेनाइज होते हैं, तो folder is a kind of library जिसमें हम फाइल्स को स्टोर करते हैं। Next question says which command from file menu in M S Word is use to create a new document. Simple सी बात है, आप फाइल पे जाके न्यू सेलेक्ट करो, नया डॉक्यूमेंट की ओपन हो जाएगा। 63 मेल मर्ज से रिलेटेड है क्वेश्चन, लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बताया था। एम एस वर्ड में मेलिंग लिस्ट को बोलते हैं data source, it's basically a kind of database जिसमें इनवाइटीज़ की लिस्ट होती है। दो डॉक्यूमेंट कंबाइन होते हैं ना मेल मर्ज में, एक डेटा सोर्स एक मेन डॉक्यूमेंट। तो अगर मेलिंग लिस्ट का पूछेगा तो आप डेटा सोर्स पे टिक करो, अगर मेन बॉडी के बारे में आपको पूछेंगे कि हम मेल उसमें एम एस वर्ड में मेल मर्ज में, वो मेन डॉक्यूमेंट बोलते हैं उसको, बट यहाँ मेलिंग लिस्ट है तो आप डेटा सोर्स पे टिक करो। सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन सेज या फॉन्ट साइज को चेंज करना है, आप किस टूल बार में कौन सी ऑप्शन आप चूज़ करोगे या किस टूल बार को चूज़ करोगे, ये है फॉर्मेटिंग टूल बार, इसका करेक्ट आंसर। फॉन्ट से रिलेटेड एट्रीब्यूट वहाँ पे आपको मिलेंगे। एक्सेल से स्प्रेडशीट बनती है। स्प्रेडशीट एक ऐसी शीट होती है जिसमें रोज और कॉलम होते हैं। सो एक्सेल इसी के लिए फेमस है। स्प्रेडशीट क्रिएट करते हैं हम, उसमें एनालिसिस, डाटा कैलकुलेशंस परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। It says extension of M S Excel, it is dot X L S, ये एक्सेल की एक्सटेंशन है। In M S Excel next question, which menu has option to alter height and width. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये फॉर्मेट आपकी ऑप्शन होती है, हाईलाइट हो जाती है ये सब टैब, जिसमें आप कॉलम की, सेल की विड्थ या हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं, इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। 68 पे ये पूछ रहा है कि अगर एम एस एक्सेल में आप फार्मूला को कॉपी करना चाह रहे हैं, उनकी वैल्यूज़ को नहीं, करेक्ट, तो आप पेस्ट स्पेशल का यूज़ करेंगे, करेक्ट। मतलब सिर्फ फार्मूला को कॉपी करने के लिए, ना कि डाटा को कॉपी करने के लिए। अगर आप डाटा को कॉपी कर रहे हो then you may use simple copy command. Actually formula क्या क्या होता है एक्सेल में, फार्मूलाज कॉपी नहीं होते हैं, वो बाय डिफ़ॉल्ट उनके रेफरेंसेस चेंज होते हैं, रिलेटिव रेफरेंसेस उसको कहते हैं। But still if you want to copy formula, इधर you need to you know lock the references using dollar का साइन, या आप पेस्ट स्पेशल परफॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। कितने इजी क्वेश्चन है, काश ये जेओ में आया आ जाए तो आप सभी क्वेश्चन को अटैम्प्ट करोगे। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के लिए चार्ट्स होते हैं एक्सेल में, या पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन भी अगर यहीं पे होता then chart would be the correct answer. Windows को क्लोज करना है, विंडोज़ नहीं, Windows means operating system, window means कोई आपकी एक्टिव एप्लीकेशन है ना, जो आप मेन स्क्रीन पे देख रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट में, माइक्रोसॉफ्ट विंडो में ऑल्ट एफ फोर ऑलमोस्ट हर उस प्रोग्राम की शॉर्टकट की है जो विंडोज़ से एसोसिएटेड है। ये क्लोज करने के काम आती है ज़्यादातर। पावर पॉइंट पे है अगला question. PowerPoint presentation is a collection of all of these. बहुत ज़्यादा बारी रिपीट हुआ है क्वेश्चन, लास्ट वीडियो में भी था ये। In PowerPoint formatting tool bar is located just below, standard tool bar के ठीक नीचे ये है। ओके, पावर पॉइंट का क्वेश्चन है। पेंटागन मोशन पूछा है इन्होंने। ये एक्चुअली एनिमेटेड स्कीम एक का एक सेट है एनिमेशन का। Next question, what it says in PowerPoint in order to see all the slide on one screen. इसके लिए स्लाइड सॉर्टर व्यू होता है। स्लाइड्स को अरेंज करने के लिए छोटी छोटी स्लाइड का एक प्रीव्यू दिखता है, जिसको जिससे आप स्लाइड्स को अरेंज कर सकते हैं एक डिज़ायर्ड ऑर्डर में। सेवेंटी फिफ्थ में उन्होंने पूछा है नई स्लाइड ऐड करनी हो तो शॉर्टकट है कंट्रोल एम, याद रखना। नई प्रेजेंटेशन क्रिएट करनी है तो शॉर्टकट कंट्रोल प्लस एन है। स्लाइड पूछा है तो हम कंट्रोल एम करेंगे। Seventy six which is an organised collection of data about single entity. ये क्वेश्चन आपको समझना पड़ेगा। सुनो, एंटिटी का मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट पे डेटा की बात कही है इन्होंने। रियल वर्ल्ड में कोई भी चीज़ एग्जिस्ट करती हो उसे एंटिटी कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके हाथ में मोबाइल फ़ोन है, is a kind of entity.
फ़ोन की स्पेसिफिकेशन की अगर आप कंप्यूटर में एंट्री करोगे that is a kind of data, but अगर वो ऑर्गेनाइज्ड डाटा की एक कलेक्शन हो तो वो डेटाबेस है। अदरवाइज डाटा तो हम फाइल में भी ऐड कर सकते हैं, बट ऑर्गेनाइज्ड वर्ड इससे एसोसिएट नहीं होता है, ऑर्गेनाइज्ड डेटाबेस से होता है। तो डेटाबेस इसका करेक्ट आंसर है। Next question, DBMS means is database management system, a group of related record. Record होती हैं रोज, याद रखना टेबल में रिकॉर्ड को क्या कहते हैं, रो। सो बहुत सारी रोज से हमारे, अ, एक टेबल बनता है, एक सिंपल भाषा में कहें। Easiest question, in a hierarchical model, मतलब डेटाबेस के मॉडल्स हैं, तीन मॉडल्स हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट हैं। एक नेटवर्क मॉडल है, ठीक है, दूसरा है रिलेशनल मॉडल, ठीक है, तीसरा है हायरार्किकल मॉडल। रिलेशनल मॉडल में सिंपल रिलेशन होते हैं, मतलब टेबल की लेआउट में होता है ये मॉडल। नेटवर्क में मीन्स हर फील्ड को एक नोड से कनेक्ट किया जाता है। हायरार्किकल वर्ड जहाँ पे भी आए, डेटाबेस मॉडल से रिलेटेड हो चाहे ना हो, जो ट्री लेआउट होती है या ट्री स्ट्रक्चर की लेआउट होती है वो हायरार्किकल मॉडल, अ, से रिलेटेड होता है। मतलब हायरार्किकल मॉडल की लेआउट ट्री लेआउट जैसी होती है, सिंपल शब्दों में कहूँ मैं, ये इसका करेक्ट आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which level of abstraction describes what data is stored in database. देखो डेटाबेस या डाटा एब्स्ट्रैक्शन में तीन मॉडल को हम डिस्कस करते हैं। डाटा की स्कीमा को या डेटाबेस की स्कीमा को हम जब डिज़ाइन करते हैं तो तीन फेज़ में हमने डिज़ाइन करना होता है। सबसे लोएस्ट फेज़ होता है फिजिकल फेज़, ठीक है। इसके सेकंड लेवल का जो फेज़ डिज़ाइन होता है that is logical phase. Finally जो एंड यूज़र के लिए, अ, इंटरफेस तैयार होता है उसको व्यू लेवल कहते हैं। अब डेटाबेस में कौन सा डेटा स्टोर्ड है वो सारा का सारा डिस्क्राइब होता है लॉजिकल लेवल में। सिंपल भाषा में कहूँ मैं, जैसे घर बना रहे हैं कोई, सबसे घर पहले घर की क्या बनेगी, फाउंडेशन बनेगी, फाउंडेशन तैयार होगी। फाउंडेशन को आप समझ सकते हैं ये है फिजिकल लेवल डेटाबेस के संदर्भ में। फिर क्या हो जाएगा, आपके पिलर, अ, कॉलम आप तैयार करोगे, रूम तैयार करेंगे। अब जो सामान है वो तो रूम के अंदर होगा ना, so room is a kind of logical view कि आप रूम क्रिएट कर रहे हैं डेटाबेस के पॉइंट ऑफ व्यू से समझें तो that is logical view. Finally पूरा घर तैयार होगा वो आप कंसिडर कर सकते हैं व्यू लेवल। ये हम डेटाबेस में कभी डिस्कस करेंगे फ्यूचर में, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ से निकलते हैं। डाटा एब्स्ट्रैक्शन पे आपको आ सकता है।
सॉरी डेटा इंडिपेंडेंस पे क्वेश्चन आ सकता है, है ना, तो वो भी आप सर्च करो डेटा इंडिपेंडेंस पे, क्योंकि अभी थोड़ा सा क्विकली एनालाइज करना है हमने। रिलेशनल अलजेब्रा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ मैं। रिलेशनल अलजेब्रा बेटा एक लैंग्वेज है, ठीक है, प्रोसीजरल लैंग्वेज है ये। एक्चुअली बड़े डीप प्रोसीजर्स क्रिएट नहीं होते हैं, एक्चुअली इनबिल्ट प्रोसीजर्स होते हैं जिसे आप आ, मतलब क्वेरी को और ज़्यादा पावरफुल कर सकते हो, यूनियंस, प्रोजेक्शन, सिलेक्शन करनी हो डाटा की, तो ये प्रोसीजरल क्वेरी लैंग्वेज है relational algebra. Next question, so in M S Access which is a process of summarising data into या from one then more source, ये डाटा कंसोलिडेशन ही इसकी करेक्ट आंसर है, एक या ज़्यादा सोर्स से डाटा एनालाइज करना, समराइज करना। और 83 पे है in M S Access by which command we can add records, ये है सिंपल क्वेरी विजार्ड, मतलब डिफरेंट टेबल से अगर रिकॉर्ड ऐड करने हैं नए टेबल पे तो simple query wizard is the correct answer. Next question है कि टेबल में जो रोज़ होती हैं उसका दूसरा नाम पूछा है, उसका दूसरा नाम होता है record. Two second ago, two moment back मैंने बताया था, टपल, रो, रिकॉर्ड, ये रोज़ के लिए वर्ड यूज़ होते हैं। एट्रीब्यूट, डोमेन, फील्ड, ये होते हैं कॉलम के लिए वर्ड यूज़, कभी ये भी पूछा जा सकता है। एटी फिफ्थ, कौन सा मेथड है एम एस एक्सेस में, मतलब एक नया टेबल क्रिएट करना चाह रहे हैं, ठीक है, ये, ये सारे ही हैं। विजार्ड से आप क्रिएट कर सकते हो, design view, data sheet view, ये सभी के सभी करेक्ट हैं। या शॉर्टकट की हम फिर से रिपीट हुई, कंट्रोल या अच्छा टू क्लोज अ डेटाबेस, ये तो यूनिवर्सल की है, alt F four. Eighty seven, the most important powerful computer network में, वो नेटवर्क सर्वर ही है मेन जो पावरफुल कंप्यूटर है। In signal processing bandwidth is measured in, ये हर्ट्स में मेजर होती है। Which protect coaxial cable from noise, या इट इज़ आउटर कंडक्टर। आप अपने सेट टॉप बॉक्स से टीवी पे जो ब्लैक कलर की केबल जाती है वो कोएक्सियल केबल है, तो आप बाहर देखते हैं, अगर उसको आप देखोगे एक वायर्ड सा मैश होता है, एक मेन केबल होती है, एक वायर्ड सा मैश होता है जो एक तरह से ग्राउंड रेफरेंस को आप कंसिडर कर सकते हैं, बट वो जो नॉइज़ है वो उसे रिड्यूस होता है, मतलब सिग्नल डिस्टॉर्ट नहीं होता है, सिंपल भाषा में कहूँ। 90 पे देखते हैं क्या है, कंप्यूटर नेटवर्क दिए हुए हैं, इसमें से रैन कोई भी कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है। और हायरार्किकल वर्ड फिर से आया, टोपोलॉजी पे पूछा हुआ है कि कौन सी लेआउट है, ये फिर से ट्री लेआउट है, है ना। और next question is Hub receives data from packets में रिसीव होता है। अनइंटेलिजेंट डिवाइस होते हैं ये स्विचेस, तो इनसे बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं और ये हब फिजिकल लेयर पे ऑपरेट करते हैं, स्विचेस डेटा लिंक लेयर पे ऑपरेट करते हैं। तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है। ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन नेटवर्किंग में एक बहुत बज मॉडल है, सेवन लेयर्स होती हैं इसकी। इंटरनेट क्या है? Is a huge network of so many networks, option D. अब वेबसाइट्स मेन पेज, इसे होम पेज कहते हैं। आईपी एड्रेस की क्लासेस पूछी हुई हैं। एक्चुअली क्लास फुल एड्रेसिंग का कॉन्सेप्ट अब ख़त्म हुआ है। आईपीवी फोर में ये बहुत पॉपुलर कॉन्सेप्ट होता था क्लास फुल एड्रेसिंग। आईपी एड्रेस में दो एड्रेस छिपे होते हैं, एक होस्ट का एड्रेस, एक नेटवर्क का एड्रेस, है ना। तो कितने बिट्स होस्ट के लिए एलोकेट हुए हैं, कितने नेटवर्क के लिए, ये इस एड्रेसिंग में डेजिग्नेट होता है। तो ए से लेके एफ तक फाइव क्लासेस होती हैं, तो इसमें जी कोई क्लास फुल एड्रेसिंग का पार्ट नहीं है, क्लास जी कोई भी क्लास नहीं होती है आईपी एड्रेस की। और अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि जो डीएसएल की स्पीड है वो क्या डिपिक्ट करती है, ये डाउनलोड के लिए टिपिकली लिस्ट करती है ये। ऐसा नहीं है कि जो डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन है उसमें अपलोड और डाउन नहीं होता है, ठीक है, पर ये जो वर्ड है डीएसएल स्पीड, ये डाउनलोड के लिए डेजिग्नेट होता है। एक प्रोटोकॉल के बारे में पूछा है कि हार्डवेयर के एड्रेस को फाइंड करना है लोकल डिवाइस के लिए, एड्रेस रेजोल्यूशन प्रोटोकॉल इसका करेक्ट आंसर है। और बहुत इजी क्वेश्चन है नेक्स्ट, ये तो आप मेरे से पहले परफॉर्म करेंगे। It is the process of selling goods over internet, e commerce कहते हैं इसको, है ना। और ऑल टेलनेट ऑपरेशंस ये शायद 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 फोर बाइट्स में होते हैं, ये नहीं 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 एटीन बाइट में, एटीन बाइट में, एटीन नहीं यार एट बाइट, है ना। और वन हंड्रेड वन में पूछा है which is required to create an H T M L document. देखते हैं, हमें टेक्स्ट एडिटर की ज़रूरत रहती है, नोटपैड जैसे। Which of the following is an example of malware, सारे हैं, worm, trojan, spyware, all are malwares. Next question is which ensures that unauthorised user do not access system. इसको सिस्टम एक्सेस कंट्रोल कहते हैं। ये इंश्योर करता है कि कोई इनवैलिड यूज़र डेटा को एक्सेस ना करे। एंटीवायरस का दूसरा नाम वैक्सीन है, है ना जी। तो ये भी बहुत ज़्यादा बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट, इनमें से साइबर क्राइम कौन सा है? वो है जी हैक, सारे ही हैं ये, वॉर्म अटैक, हैकिंग और virus attack, all of these. The site of an Asian school of cyber law, ये पुणे में है, जीके का क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज Which logical gate is similar to the function of two series switches? This is uh, या एंड गेट। यार सिंपल सी बात है, दो स्विच कनेक्ट हैं सीरीज में, है ना। एक स्विच अगर यहाँ पे मान लो स्विच ऑन कर दिया जाए, यहाँ से फ्लो होगा, आगे स्विच बंद है तो करंट थोड़ी ना पास हो जाएगा, वो क्या है, पास नहीं होगा। अगर दोनों स्विच को ऑन किया जाएगा सीरीज में तो करंट पास हो जाएगा, दोनों में से एक ऑफ होगा तो करंट पास नहीं होगा। सो ये वाली वर्किंग होती है एंड में। तो this is the correct answer. Last question है, software design is process model both A and B. अगर हम डिज़ाइन पे टैप करते तो सॉफ्टवेयर के लिए मॉडल डेवलप करना, प्रोसेसिंग करना, वो भी इसका पार्ट रहता है। तो अटपटा सा क्वेश्चन है, बट क्लोजली ए और बी ऑप्शन इस पे हो रही हैं। तो ये बहुत रैपिड फायर एनालिसिस हुआ है। आई होप ये क्वेश्चंस आपके काम आ जाएंगे, आप रिलेट कर पाओगे। तो thank you, thank you for watching.